नमस्कार दर्शकों दर्शकों आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के बारे में। मिथुन राशि वाले जातक कौन सी राशि के जातक के साथ विवाह करें जिससे वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। मिथुन राशि वाले कौन सी राशि के पार्टनर को चुने जिससे वैवाहिक जीवन मधुर बना रहे। विवाह लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, कोई भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है यहां पर गौर करने की जरूरत है। मिथुन राशि वाले जो हैं, यदि आपके राशि के जैसा ही कोई दूसरी राशि का स्वभाव है तो विवाह बहुत अच्छा रहेगा। और यदि आपकी राशि से आपके पार्टनर की जो राशि है वो आपकी राशि से मिलती जुलती राशि नहीं है तो उसके स्वभाव में भी अंतर आएगा। और जब एक दूसरे के स्वभाव में अंतर आएगा तो वैवाहिक जीवन सही नहीं रहेगा। कहने का तात्पर्य यह है कि राशियां बारह होती हैं और सब अलग-अलग स्वभाव की होती हैं। तो आपको कौन सी राशि के साथ विवाह करना है, कौन सी राशि के पार्टनर के साथ विवाह करना है जिससे आपका वैवाहिक जीवन मधुर बना रहे, वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहे। यहां पर यही ध्यान रखना है कि आपको कौन सी राशि का पार्टनर चुनना है। अब ये जन्म कुंडली से भी चुन सकते हैं, और यदि आपके पास जन्म कुंडली नहीं है, जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान नहीं है, तो आप नाम राशि के अनुसार से भी चुन सकते हैं। नाम राशि से कैसे चुनना है? यदि आपकी राशि मिथुन है तो मिथुन राशि जो है ये है विषम राशि। दो प्रकार के अंक होते हैं, एक सम अंक होता है और एक विषम अंक होता है। तो जो विषम अंक होते हैं उनके साथ यदि आप विवाह करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। यदि सम राशि वालों के साथ विवाह करेंगे तो वो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। विषम राशि का जो पार्टनर आपका रहेगा, अब इसमें लड़का हो चाहे लड़की, दोनों के लिए एक जैसा है, दोनों के लिए लागू है। यदि आपकी राशि मिथुन है तो आपको विषम राशि के साथ विवाह करना चाहिए, विषम राशि का पार्टनर आपको ढूंढना चाहिए, तभी आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। मिथुन राशि वालों को मेष राशि वालों के साथ विवाह करें, पार्टनरशिप बहुत अच्छी रहेगी। मिथुन राशि वाले यदि सिंह राशि वालों के साथ विवाह करें, पार्टनरशिप बहुत अच्छी रहेगी। मिथुन राशि वाले यदि तुला राशि वालों के साथ विवाह करें, पार्टनरशिप बहुत अच्छी रहेगी। मिथुन राशि वाले धनु राशि वालों के साथ विवाह करें तो भी पार्टनरशिप बहुत अच्छी रहेगी, प्रेम बना रहेगा। और मिथुन राशि वाले यदि कुंभ राशि वालों के साथ विवाह करें तो भी बहुत अच्छा पार्टनर आपको मिलेगा, आपके स्वभाव का होगा, वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा। ये नाम राशि के अनुसार से हो गया। और यदि मिथुन राशि वालों को मिथुन राशि वाला ही कोई यदि पार्टनर मिलता है तो भी वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा।
और यदि आप अन्य राशि के पार्टनरों के साथ यदि जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपका वैवाहिक जीवन खराब होगा, क्योंकि दोनों का स्वभाव एक जैसा नहीं रहेगा तो विवाह ज्यादा दिन तक नहीं चल पाएगा। इसलिए नाम राशि के अनुसार से आपकी राशि का और पार्टनर की राशि का तालमेल सही बैठना चाहिए। तो ये नाम राशि के अनुसार से हो गया। और यदि आपके पास कुंडली है, डेट ऑफ बर्थ है, तो आप उससे भी जान सकते हैं कि आपका पार्टनर का स्वभाव कैसा होगा। उसके लिए क्या करना है, यदि आपके पास कुंडली है तो लगन के अनुसार से आप देख लीजिए कि आपका लगन सम राशि का है या विषम राशि का है। यदि आपका लगन विषम राशि का है तो आपके पार्टनर का भी लगन विषम राशि का ही होना चाहिए। यदि आपका मिथुन लगन है तो आपके पार्टनर का मेष लगन होना चाहिए या मिथुन लगन होना चाहिए या सिंह लगन होना चाहिए या तुला लगन होना चाहिए या धनु लगन होना चाहिए या फिर कुंभ लगन होना चाहिए। और कुंडली में ही जो चंद्र राशि होती है उससे भी आप जान सकते हो, वो भी आप देख लीजिए। लगन को देख लो, उसके बाद चंद्र राशि को देख लो, वहां पर भी यदि आप देख लेते हो तो वहां पर मजबूत स्थिति बन जाएगी। यदि चंद्र राशि आपकी विषम है तो आपके पार्टनर के भी चंद्र राशि विषम ही होनी चाहिए। यदि ये आप देख लेते हैं और उसके अनुसार से यदि आप पार्टनर चुनते हैं तो वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा। बस इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, यही आपको ध्यान देना है कि मिथुन राशि वाले मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, तुला राशि और धनु राशि, कुंभ राशि के साथ ही विवाह करें तो वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। धन्यवाद।